हेलो फ्रेंड्स, तो आज की अमारी स्टोरी एक शैतान जादूगर के बारे में हैं, जो अपने स्पेल से दुनिया की हैपिनेस को ख़तम करना चाहता है, लेकिन क्या वो इसमें काम्याब हो पाएगा, तो चहीर शुरू करते हैं, तो मोवी ग्रूविंगम नाम के एक मैजिक सीखने गया था, और उसे वापस आते देख, किंग और उसके लोग बहुत एक्साइटिड होते हैं, उन्हें ग्रीन के मैजिक से बहुत उमीद है, कि वो उनके उदास लाइफ को फिर से कुशार बना देगा, और ग्रीन भी अपने स्पैल से उनकी मदद दरने लगता है, ल वो अपने सोल्जर से उसे अरेस्ट दरने को कहता है, ग्रीन बचकर भागने की कोशिश करता है, लेकिन एक हील पर आकर सोल्जर उसे गेल लेते हैं, तब ही मैरी अपना फ्लाइंग ब्लिप लेकर आती है, और वो दोनों टाउन से निकल कर एक पहाड़ी पर आ जाते हैं, म मेरी उन एक चोड़ा सा बेबी ड्रेगन मिलता है, और वो उसे पैट बनागर पालने का प्लाइन करते हैं, फिर मैरी टाउन से कुछ सप्लाइज लेने जाती है, लेकिन किंग के सोल्जर से उसे पकड़ लेते हैं, और ग्रीन की मदद करने की जून में, किंग एक पोर्टल के तरू उसे अर्थ पर बेज़ देता है, जिसे वो उननी सो सतर के लेंडन शेहन में आ जाती है, उदर ग्रीन को लगता है कि शायद मैरी उसे दोका दे गई है, और रखो कभी वापस नहीं आने वाली, आगे का सीन कुछ साल बात का है, जहां मैरी अपने ग्रेंटसन टेर के साथ रहती है, और उसे अपने और ग्रीन के किस से सुना रही है, लेकिन टेरी को ये सब एक कहानी की तरह लगता है, और दूसरी तरह हम ग्रीन को देखते हैं, जो आज मिकिंग और टाउन के लोगों से बहुत नाराज है, और उन से अपना बदला लेना चाहता है, आज स्थीन पाक को चलाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन लोगों को अब उस जगा में बिलकुल इंटरस नहीं था और बैंग मैनेजर भी टैरी को इसे पेचने को कहता है क्योंकि दिन बदीन इसकी हालत बिगरती जा रही है टैरी को भी कुछ समझ नहीं आता कि अब उसे क्या क करना चाहिए और तब ही उसे ब्लिंट में रखा एक हैंडल दिखाई देता है चक करने के लिए वह से ब्लिंट में लगाता है लेकिन देखता है कि इससे उसमें एक मैजिक सा आ गया है और वह एक पोटल से निकाल कर उसे ग्रूविंगम में ले आता है वहां वो एक प्रिंसे अपना बदला नहीं ले पाएगा लेकिन तभी वो देखता है कि आज प्रिंसेस मिया का को रोनेशन होने वाला है और वो किंग के बदले उसी अपना शिकार बनाने की सोचता है फिर वो अपने ड्रैगन डिंगो को लेकर पैलेस की और जाता है जहां टाउन के दूसरे लोग में सेरिमनी में शामिल होने आए हैं और मिया अपने फंक्शन के लिए तयार हो रही है तब ही वो लोग ग्रीम को आते वे देखते हैं जो कहता है कि मैं तो यहां बस खुशिया बाटना चाहता था लेकिन किंग ने सब कुछ बरबाद कर दिया और अब तुम लोगों को उसकी सजा बगतनी होगी इधर दूसरे करफ हम टैरी को देखते हैं जो अर्थ पर वापन जाने की कोशिश कर रहा है और तब ही उसके पास मिया का बैक बीप आता है जो यहां मद़र डूनने आया है और वो टैरी के हैंडल को निकाल कर अपने साथ ले जाता है ग्रीन भी टाउन को बरबाद होते देख बहुत खुश होता है लेकिन उसका मेनियन उसे बताता है कि मिया पैलेस में कहीं छुप गई है और वो उसे डूनने के लिए पैलेस में चलने को खहता है इधर टैरी भी वेप का पीछा करते हुए पैलेस तक आ जाता है और देखता है कि यहां हर तरफ उदासी चाही हुई है और लोगों का बीएवे पे बहुत अजीब है वहां से निकल कर वो मिया के रूम तक आता है और मिया को लगता है कि यह शैद उसका प्रिंस चार्मिंग है जो यहां टाउन की रक्षा करने आया है टैरी उसे समझाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन मिया उसकी एक नहीं सुनती और कहती है कि हमें चल्दी से मेरे बटलर के पात जाना होगा वहां बटलर उने एक प्रिस्ट के बारे में बताता है जो इस स्पैल को तोड़ने में उनकी मदद कर सकता है लेकिन वो उसकी लोकेशन के बारे में कुछ नहीं जानता इतर ग्रिन पे पैलेस तक पहुँच जाता है और टैरी देखता है कि ये तो उसकी दादी की स्टोरी वाला जादूगर है उसे लगता है कि ग्रिन शेर्ट वापस जाने में उसकी मदद कर सकता है लेकिन बट्लर उसे बताता है कि ग्रिन पहले से बहुत बदल गया है और तुमे उसके करेμ नहीं जाना चाहिए तब हिमें आपको एक आइडिया आता है कि टैरी को उसके साथ उस प्रीस्ट के पास चलना चाहिए क्योंकि वो उसके वापस जाने का रास्ता बता सकता है और टैरी भी कुछ सोच कर उसके बात मान जाता है प्रिस्ट की लोकेशन जानने के लिए वो मैब रूम में आते हैं जहां उनके मुलाका जीपियस नाम फेक रोबोर्ट से होती है और तब ही वो देखते हैं कि ग्रीन वे अपने मिलियन्स के साथ महाँ पहुँचा है जीपियस एक सीक्रेट रास्ते से उन्हें पहार ले आता है और बताता है कि वो प्रिस्ट लग जाने में उनके मदद कर सकता है टैरी उन्हें अपना ब्लीम फ्यूस करने को कहता है ताकि वो प्रिस्ट के पास ज़दी से पहुँच सके और बताता है कि अब वो इस जगा और नहीं रह सकता मियां उसके जाने के पास सुनकर उदार सो जाती है लेकि टैरी कहता है कि मुझे अपने दारी के धीम पार को फिर से चालू करना होगा क्योंकि वहीं उनकी आफ्ली निशानी है फिर ज़दी ही वो उस प्रिस्ट के पास पहुँच जाते है और देखते हैं कि वो तो असल में एक रोग जाइंट है जो उनकी बारे में पहले से ही जानता है प्रिस्टो ने बताता है कि तुम लोगों को एक ष्परिक केव में जाना होगा जाए एक ऐसी क्रिस्टल की है जो इस पैल को दोर सकती है और वहीं तुमारे अर्ण पर जाने का रास तबी है तब ही वो देखते हैं कि green ने भी चुपकर सक सुन लिया है और वो उसकी को नश्ट करना चाहता है फिर वो उन्हें मारने की कोशिश करता है और ये लोग अपना blimp लेकर वहाँ से भाग निकलते हैं लेकिन तब ही एक चिटान उनके बैलून को चीर देती है और इससे वो लोग ग्रैश हो जाते हैं GPS उन्हें बताता है कि पास ही में एक बैलून की इंडम है और वहाँ तुम अपने blimp को ठीक करा सकते हो फिर ज़दे ही वो उन्हें उसके इंडम में ले आता है जहां हर जीस बैलून से बनी हुई है और थोड़ा रिक्वेस्ट करने पर वो लोग उनकी मदद करने को तयार हो जाते हैं तब ही उन्हें फोलो करता हुवए ग्रीन भी वहाँ आ जाता है और फोर उसके मीनियन सुन पर एंडम कर डेक कर देते हैं तब GPS उन्हें कोकु नाम के एक इंचेंडर के बारे में बताता है, जिसका टिकान अपासी के एक जंगल में है, और वो लोग वहाँ के लिए निकल पड़ते हैं, रास्ते में उनका सामना कुछ ट्री मॉंस्टर से होता है, जो उन्हें मार्दर क्रिस्मस के लिए डेकोरेशन बनाना चाहते हैं, लेकिन टेरी किसे तरह पहला कर उन्हें अपना दोस्त बना लेता है, और वो लोग वहाँ से पर्च निकलते हैं, आगे हम उन्हें कोकु के पास देखते हैं, जो बताता है कि इस पैल को तोड़ने के बस दो ही तरीके हैं, पहला तो तुम्हें किसी हुआ है, और बला इतनी चल्दी सच्चा प्यार कैसे हो सकता है, फिर वो वहाँ से निकल कर एक हिल पर आते हैं, और टेरी को ना चाहते वेबी मिया को किस करना पड़ता है, इससे मिया ठीक हो जाती है, लेकिन टेरी उसे बताता है कि ये सब करना मेरी मजबूरी थी, और मै यह फिलाल इस प्यार के चक्तर में नहीं पढ़ना चाता, मिया बोई सुनकर बहुत दुख होता है, और वो उनसे खुद को अकेड़ा छोड़ने को कहती है, टैरी भी जीपियस और विप के साथ महार से चला जाता है, और जदे ही वो तिनों उस केव तक आ जाते हैं, लेकिन पता चलता है कि केव में जिर्फ जादुगर ही अंदर जा सकते हैं, और केव उसे उठाकर पाहर फैट देती है, जहां उसका सामना एक बार फिल ग्रीन से होता है, ग्रीन उस पर अपने स्लेपी स्टेल का यूज़ करता है, जिससे टैरी को नीम दा जाती है, और ग्रीन हमारी मज़द की ज़रूरत है, फिल वो एक आपनी से उसका जीब सा दिखने वाला एक गोड़ा चुडाते हैं, और निया टैरी को किस करके उसे होश में ले आती है, तब यह लोग ग्रीन को आते वे देखते हैं, जिसे केव में कोई की नहीं मिली, और वो इसका इलजाम ट कटे मी किरने के कारण बेहोश हो जाते हैं, और ग्रीन उन्हें पकड़ते कैसल में ले चलने को कहता है, आगी तर सीन कैसल का है, जहां ग्रीन ने उन्हें जेल में डाल दिया है, और मिया देखती है कि टाउन के नोग भी उसके अगेंस हो गए है, फिर वो टैरी से उसकी के बारे में पूस्ती है, लेकिन वो कहता है कि मैं इस बारे में कुछ नहीं जाता, और मुझे तो इस बात की चिंता है कि ग्रीन कहीं उसकी को नश्क ना कर दे, नर्मस होकर वो अपने दादी का बताये एक सीग्रेट वर्ड बोलता है, और ऐसा करते ही वहाँ एक पनी आ जात है, मिया उसे वो वर्ड दोबारा बोलने को कहती है, और पता चलता है कि टेरी भी अपनी दादी की तरह एक जादू करी है, उधर ग्रीन उसकी को नश्क देने के कोशिश करता है, लेकिन तब ही वहाँ टेरी और मिया आ जाते है, जो मैजिक से उस जेल से छूट दे थे और टेरी ग्रीन के हाद से उस की को छुडा लेता है, फिर वो ग्रीन और उसकी मीनियल्स का मुकाब्ला करने लगते हैं, और टेरी ग्रीन को कैसल की चल से नीचे गिरा देता है, फिर वो की के मैजिक से ग्रीन की स्पेल को तोड़ देते हैं, और उनका टाउन एक बार फिर पह उसके पीछे जाता है और पोदर से होते वे वो दोनों तीम पार्प में आ जाते हैं यहां ग्रीन को अपनी और मैरी की फोटोस दिखाई देती हैं और वो समझ जाता है कि मैरी उसे कभी नहीं भूली थी तब टैरी उसे बताता है कि वो हमेशा आपको बहुत मिस करती थी और आपकी याद में उन्होंने इस तीम पार्प को बनाया था ग्रीन ये सुनकर इमोशनल हो जाता है और कहता है कि वो तो बस लोगों को खुछ देखना चाहता था और इस पर टैरी उससे कहता है कि वो तो आप अभी भी कर सकते हों फिर जल्द ही वो उस तीम पार्प को जोई करने लगता है और इसी के साथ हमारी ये मूवी भी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आप को ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज अवे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू